Hello friends, this is Shivam. और आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ बता दें कि जो भी यहाँ पे 12वीं वाले हैं, 10 वाले हैं, चाहे आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं, चाहे आप परास्नातक कर रहे हैं या स्नातक कर रहे हैं, मतलब कोई भी कोर्स कर रहे हैं, आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। मैं गैप ईयर से रिलेटेड यहाँ पे बात करूँगा। आगे बढ़ने से पहले थोड़ी सी आप फोटोज़ देखिए स्क्रीन पर। आपने देखा यहाँ पे कई सारे कमेंट्स ऐसे आए हैं जो कि रिलेटेड, ज़्यादातर कमेंट्स यही है गैप सर्टिफिकेट से रिलेटेड कि भाई गैप जो है मेरा हो गया है इस कोर्स के बाद या 12th के बाद या ग्रेजुएशन के बाद। देखिए वीडियो मैं 6 महीने पहले बनाया था, उस पर काफ़ी कमेंट्स आए थे, तो कुछ कमेंट्स ऐसे हैं जो बार बार रिपीट हो रहे हैं, तो उसी को मैं आपके सामने यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ। चाहे आप आफ्टर 12th आप कितने साल का गैप ले सकते हो, या कोर्स के बीच में कितने साल का ले सकते हो, या स्नातक के बाद या परास्नातक के बीच में, या एक सब्जेक्ट आपसे फेल हो गए हो, 4 साल हो गया फिर भी नहीं पास हुए हो, तो ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे यहाँ पर। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ बता दें कि जो यहाँ पे नए बंदे हैं उनको थोड़ा सा बता देता हूँ गैप सर्टिफिकेट एक्चुअल में होता क्या है। देखिए गैप सर्टिफिकेट्स के कई मायने हैं, जैसे पॉजिटिव होते हैं और नेगेटिव भी होते हैं, ठीक है। तो गैप सर्टिफिकेट में दो एस्पेक्ट्स हैं। पॉजिटिव एस्पेक्ट्स ये कहता है कि जैसे आपने क्लास 12th पास किया या कोई डिग्री आपने पास किया, ज़्यादातर लोग क्लास 12th पास करने के बाद 1 साल या 2 साल का गैप लेते हैं। 1 साल फ्रूटफुल होता है क्योंकि वो अब्रॉड जाना चाहते हैं, मतलब आउट ऑफ इंडिया कोई अच्छा कोर्स करना चाहते हैं, इस वजह से वो यहाँ पे एक फाउंडेशन बैच स्टार्ट करते हैं, कोई तैयारी करते हैं, कोचिंग करते हैं, जिसमें वो अपना एंट्रेंस वगैरह देके बाहर जाना चाहते हैं। विद इन इंडिया भी आप एंट्रेंस एग्जाम के लिए तैयारी कर सकते हो, चाहे आप IIT JEE की करते हो, चाहे MBBS की करते हो, चाहे आप CA की करते हो, किसी भी चीज़ की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो आप 1 साल का या 2 साल का गैप लोग लेते हैं, ठीक है। तो 1 साल या 2 साल का गैप लेने से यहाँ पे कोई ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता है, ना ही आपकी गैप सर्टिफिकेट्स भी लगते हैं, ठीक है। अब देखिए नेगेटिव वे का गैप मतलब ये है किसी के साथ कोई दुर्घटना हो गई या कोई कंडीशन आ गई, घर में कोई दिक्कत आ गई, या कैसे भी कोई, मतलब कई तरीके के यहाँ पे एस्पेक्ट्स होते हैं अलग अलग लोगों के साथ, तो यहाँ पर नेगेटिव एस्पेक्ट हो जाता है क्योंकि वहाँ पर उन्होंने पॉजिटिव वे से लिया। कुछ लोग हैं उनका कोई रीज़न ही नहीं लेकिन फिर भी गैप ले लेते हैं। कुल मिला के जो भी आपके रीज़न है, जब आप इंटरव्यू के समय या कोई जॉब जो अप्लाई करते हो तो उसमें ये चीज़ पूछा जाता है, वेरीफाई किया जाता है भाई कि आपने इतने साल किया क्या, क्योंकि वहाँ पे आपकी ईयरली चीज़ें देखते हैं कि आपने इस ईयर से लेके इस ईयर तक क्या पढ़ाई किया, क्या किया आपने इसके बीच में क्या किया, कोई एक्सपीरियंस लिया। देखिए गैप ईयर इससे भी लोग लेते हैं कुछ एक्सपीरियंस लेने के लिए, ठीक है। कोई जैसे कोर्स करने जा रहे हैं, कोई वहाँ पे जॉब करने जा रहे हैं, तो कुछ लोग एक्सपीरियंस लेने के लिए लेते हैं, तो ये कहीं ना कहीं पॉजिटिव वे है जब आप जॉब में जाते हो तो, ठीक है। तो प्राइवेट कंपनीज़ में ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। अगर आपने गैप लेके कुछ एक्सपीरियंस किया और वो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आप लगाइए तो काफ़ी अच्छा यहाँ पे आपको सैलरी वगैरह में इजाफा देखने को मिलता है। तो चीज़ें यहाँ पे चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव, आपको सर्टिफिकेट देना पड़ता है, ठीक है। तो आप समझ गए गैप ईयर एक्चुअल में होता क्या है, इसका इस्तेमाल क्या है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि आफ्टर 12th कितना गैप ले सकते हैं। ऐसे क्वेश्चंस बराबर आए हैं हमारे चैनल पे कि भाई हमने 12th कर लिया, 2018 में किया, 2015 में किया, कभी भी आपने किया और आप जो है 6 साल 7 साल हो गए हैं बैठे हो आप, और 3 साल हो गए, चाहे जो भी हो गए, क्या आप 12th के बाद ग्रेजुएशन कर सकते हो कि नहीं?
ये आपके ऊपर टोटली डिपेंड करता है कि आप पढ़ाई करना चाहते हो कि नहीं, क्योंकि इसमें कोई बाउंडेशन नहीं है। यहाँ पे यूजीसी ने ऐसे कोई रूल्स नहीं निकाले हैं कि आफ्टर 12th से इतने साल के ही पहले आप कर सकते हो कि नहीं, ठीक है। 10 साल के बाद भी लोग यहाँ पे पढ़ाई करते हैं, तो एक्चुअल में पढ़ाई आप कर सकते हो, ठीक है। सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है कि अगर आप गैप लिए हो तो ऑनलाइन स्टडी मतलब डिस्टेंस एजुकेशन आप कर सकते हो, जैसे इग्नू हो गया कराता है, और भी कई यूनिवर्सिटीज़ है जिसकी लिस्ट चैनल पर मैंने वीडियोज़ के माध्यम से बताई है आपको, ठीक है। फिलहाल अगर आप रेगुलर करना चाहते हो, रेगुलर करोगे तो आपको gap certificate लगेगा, और अगर आप सरकारी संस्थान में पढ़ना चाहते हो तो गैप सर्टिफिकेट्स आपके सरकारी होने चाहिए, मीन्स कचहरी से बनना चाहिए, जिसको नोटरी कहते हैं, 50-60 रुपये का बनता है। वहाँ जाके आप एक इशू अपना कोई बता दीजिए कि इसके बेसिस पे हमारा गैप बता दीजिए, इतने साल का गैप है, इतने से इतने के दिन के बीच में बना दिया जाता है वहाँ पे, ठीक है। तो सरकारी संस्थाओं में ये चीज़ें लगती हैं। देखिए क्वेश्चन और यहाँ पे, जैसे 2015 में ग्रेजुएशन किया इन्होंने, कॉमन क्वेश्चन मैंने बना दिया है, पर्टिकुलर क्वेश्चन था, पास किया ग्रेजुएशन 2015 में, ठीक है। 2019 में कोई और कोर्स ये किए, जैसे मान लीजिए बीएससी किया उन्होंने, फिर उसके बाद उन्होंने बीएड कर लिया, बीएड के बाद कहे तो बीएससी के बाद एमएससी कर लिया, तो 15, 4, 19, 4 साल का गैप था, लेकिन फिर भी इन्होंने कोई कोर्स किया, फिर उसको भी कंप्लीट किया, फिर 2023 में कुछ और करना चाहते हैं, मतलब पूरा कोर्स कंप्लीट करके बीच में ये गैप ले रहे हैं। बिल्कुल कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। एक नॉर्मली एप्लीकेशन लग जाता है जब आप दूसरा कोर्स करने के लिए जाते हो तो, ठीक है। अगर सरकारी जाते हो सरकारी एप्लीकेशन ही मान्य होगा, अगर प्राइवेट जाते हो तो प्राइवेट में एप्लीकेशन से भी काम चल जाता है। देखिए एक नोट करके आप यहाँ पे पॉइंट नोट करिएगा, नोट करके आपको बता दें, देखिए जब आप गैप लेते हो ना या गैप लेने जाते हो तो कुछ ऐसे कॉलेज हैं, सरकारी को मैं नहीं कहूँगा, सरकारी के लिए जो यूजीसी ने प्रावधान निकाला है, एक नोटिफिकेशन निकाला था, नोटिस निकाली थी, जिसको मैंने वीडियो के माध्यम से बता रखा है चैनल पे। तो यूजीसी ने 2 या 3 साल से ज़्यादा का गैप लेने से बाध्य हैं, 2 या 3 के अंदर ही आप कर लीजिए, 2 या 3 से ज़्यादा नहीं ले सकते। लेकिन कुछ प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं जो कि 6 साल तक का गैप देती हैं, ठीक है। तो देखिए अब क्या है कि जो आपकी मार्कशीट वगैरह बनती है उसमें कि कब से आपने स्टार्ट किया ग्रेजुएशन और कब तक किया, ये चीज़ें नोटिस होती हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी कुछ एक वैलिड रीज़न के साथ प्राइवेट यूनिवर्सिटी जो है आपकी करवा देती हैं, gap certificate जो है मान लेती हैं, क्योंकि यहाँ पे एक एप्लीकेशन के माध्यम से, जैसे मैंने कहा कि एप्लीकेशन के माध्यम से वो चीज़ें करवा लेती हैं। आप अगर आप एक्सपीरियंस के लिए कुछ गैप लिए हो तो वो भी वहाँ पर मतलब वैलिड रीज़न एक होना चाहिए, वहाँ पर ले लेती हैं सरकारी जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, प्राइवेट कॉलेजेस होते हैं। इसलिए जो है आपको प्राइवेट कॉलेज में आप प्रेफर कर सकते हैं अगर 3 साल से ज़्यादा का गैप हो गया तो, ठीक है। सभी कॉलेज नहीं करवाएंगे, सभी यूनिवर्सिटीज़ नहीं करवाती हैं, वो चीज़ आपको पता करना पड़ेगा आप किस स्टेट किस ज़िले से बिलोंग करते हो, ठीक है। देखिए एक यहाँ पे बेनिफिट मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप गैप लेना चाहते हो, आपको पता है कि मुझे गैप लेना पड़ेगा इस कारणवश, या आपको नहीं पता है अचानक कोई आपदा आ गई, 1 साल का मतलब एक आध 2 महीने बीत चुके हैं, तो ऐसे केस में करते क्या है ना कि अगर आपका 1 साल हुआ, 2 साल हुआ, या बीच में छूट गया, कॉलेज में जाके संपर्क करिए, कॉलेज के टच में रहिए, वहाँ पर बात करिए कि ये कंडीशन है मेरे साथ, मैं कंटिन्यू नहीं कर पाऊँगा, तो क्या कोई तरीका है दूसरा कि मेरे को डिग्री मिल जाए और मुझे कॉलेज भी ना आना पड़े। हैं, ऐसे तरीके होते हैं, कॉलेज करवा देते हैं।
ठीक है। या अगर नहीं करवाते हैं तो वो आपको बताएंगे कि इतने समय के बाद आप आके कर सकते हो या विद इन इतने ईयर्स में कर सकते हो। देखिए हर चीज़ का सोल्यूशन होता है, कॉलेज वाले दुश्मन आपके हैं नहीं, वो जेन्युइन चीज़ ही आपको बताएंगे, ठीक है। तो कॉलेज में संपर्क करना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। तो आप ये चीज़ ज़रूर अगर आप ट्राई करें, अगर आप गैप लेना चाहते हैं या आपके साथ गैप हो चुका है तो, ठीक है, वहाँ से बात करने पर एक्चुअल चीज़ें समझ में आती है, क्योंकि हर कॉलेज की प्राइवेसी रूल्स रेगुलेशंस अलग अलग होते हैं, आपको ये चीज़ पता होगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन बात कर लेते हैं। जैसे किसी एक सब्जेक्ट्स में कोई फेल हो गया, बंदा है फेल हो गए और पास नहीं हो पाए और तुरंत इन्होंने कंपार्टमेंट भी नहीं दिया, बैक पेपर भी नहीं दिया, और 4-5 साल के बाद पेपर या फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए। देखिए बात करें यहाँ पे जो एक सब्जेक्ट होता है ना मेन, मतलब जैसे सब्जेक्ट है, जैसे 5-6 सब्जेक्ट से कोई ग्रेजुएशन कोर्स आपने किया, 5-6 सब्जेक्ट उसमें थे, लेकिन एक्चुअल में क्या हुआ, एक सब्जेक्ट में आप फेल हो गए, एक पेपर में आप फेल हो गए, फिर उस पेपर को देना चाहते हो। देखिए थोड़ा सा आप दिमाग लगा के सोचिए कि जब आप एक पेपर देना चाहते हो, डिग्री तो वही है, सब्जेक्ट्स तो वही है, उसमें से कोई एक चीज़ कर रहे हो, मतलब कि जब आप इसको पास करोगे तो ये नंबर कहीं ना कहीं जुड़ेगा, उसी में तो जाके जुड़ेगा, मतलब कहीं ना कहीं वही डिग्री तो कंटिन्यू हो रही है। तो ये चीज़ समझिए आप। तो यहाँ पर कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए कोई रूल्स एंड रेगुलेशन चेंज नहीं हो जाते हैं, लेकिन हाँ कॉलेजेस एक्सेप्ट करते हैं, कुछ कॉलेज हैं 3 से 4 साल तक एक्सेप्ट कर लेते हैं, अच्छा ठीक है आप पास करके करवा दीजिए, ठीक है। तो 2 से 3 साल प्राइवेट कॉलेजेस 4 साल तक यहाँ पे आपको दे देते हैं रूल, मतलब छूट दे देते हैं करने का मतलब, ठीक है, नहीं तो डिग्री आपकी ख़राब हो जाती है। तो उसके लिए भी ज़्यादा समय नहीं होता, वही जो सेम प्रावधान आपके डिग्री के लिए है कंप्लीट करने का, वही आपके कंपार्टमेंट और बैक पेपर के लिए है। अगर इसके बीच में आप नहीं करते हो तो आपको पूरी डिग्री फिर से करनी पड़ जाएगी, ये चीज़ आप जान लीजिए। ऐसा नहीं है कि आप 6 साल का गैप ले लिए और फिर कंपार्टमेंट देने जा रहे हो, बैक पेपर भरने जा रहे हो, कोई मतलब नहीं है, होगा ही नहीं, ठीक है। तो ये I hope आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। फिलहाल आपकी कंडीशंस अलग होगी, मैं समझता हूँ आपकी सबकी अलग अलग कंडीशंस होती है। आपके सवाल को अगर मैंने यहाँ पे जो भी बताया उसमें नहीं कवर हुआ तो आप कमेंट करिए, उसको मैं रिप्लाई करने का प्रयास कर दूंगा। सबको रिप्लाई मैं करता हूँ। और पर्सनली अगर बात करना हो, डायरेक्ट चैट का ऑप्शन नीचे है, वहाँ से आपके हमसे कमेंट करके बात कर सकते हैं। देखिए इस चैनल पर आपको नौकरी, जो गवर्नमेंट नौकरीज़ हैं, प्राइवेट नौकरीज़ हैं, पार्ट टाइम नौकरीज़ हैं, सबकी नोटिफिकेशंस तुरंत मतलब कि रोज़ बताई जाती हैं। तो अगर आप अपडेट चाहते हैं नौकरी वगैरह के तो आप जो है इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं। और ऐसी वीडियोस के लिए भी, जानकारी के लिए भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी लाइक करके ज़रूर बताएं और शेयर कर दीजिएगा इसको। Thanks for watching, have a nice.